कि वाइज की वीडियो आज की वीडियो हमारी बैड मेंटेन फुटवर्क पर है कैसे आप अपने बैड मेंटेन फुटवर्क की स्पीड को इन्हेंस कर सकते हैं बहुत सारे लोगों की क्या से कैसे हम अपनी स्पीड को इन्हेंस करें कैसे स्ठ्रेंद्स करें आज इस वीडियो में कुछ ऐसी exercise बताऊंगा जिससे आपकी speed प्लेश्ट नों को इन्हेंस करने में आपको मदद मिलेगी So without wasting your time, video को start करते हैं इन exercise को perform करने के लिए बहुत सारी equipment की हमें requirement होगी जिसमें ladders, hurdles, disc, cones, cones आजाएंगे अगर आपको ये equipment buy करने हैं तो आप नीचे description में मैं link देतूँगा वहाँ से buy कर सकते हैं, तो video को start करते हैं यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कैसे आप अपने equipment को set कर सकते हैं agility exercise के लिए यहाँ पर one by one आप देख सकते हैं आप इसको same pattern में लगा की वहाँ पर अपने लिए exercise कर सकते हैं यहाँ पर हम six exercise करने जा रहे हैं तो six stations हैं हमारे पास different different आप देख सकते हैं एक starting में अलग है फिर उसके बाद eight के formation में हैं फिर उसके बाद यहाँ पर हमने huddles लगाई है jumping exercise होगी यहाँ पर उसके बाद fast feed exercise होगी यह जो current में अभी लग रहा है इसके बाद हम लोग letters लगाईगे इसमें आपको highly perform करना है इसके बाद zigzag है six exercise हमारी zigzag है इसमें zigzag movement होगा आपका यहाँ पर हम ready है exercise perform करने के लिए तो हमारी first exercise sideways tapping रहेगी आप यहाँ पर देख सकते हैं इसे complete करने के बाद आपको जैसी आप next cone पर पहुचेंगे वहाँ से आपको sprint करना है 15 meter की sprint रहेगी वहाँ से आपको jogging करते हुए वापस अपने station पर वापस आना है आप इसे एक एक exercise करके भी perform कर सकते हैं otherwise अगर आपको set wise करना है तो आप पहले एक exercise फिर वहाँ से jogging किया फिर दूसरे station पर आया वह complete किया फिर तीसरे पर गया फिर वह complete किया ऐसे करके आप six exercise का एक round बना सकते हैं ऐसे आप five to seven rounds complete कर सकते हैं ये video आपके लिए बहुत helpful होने वाली है अगर आपको ऐसी और भी training videos से ही तो आप हमारे Instagram account को follow कर सकते हैं वहाँ पे हम daily new videos upload करते रहते हैं इस exercise में आपको 8K formation में tapping करनी है और tapping complete करते ही आपको जैसी आपकी exercise finish होगी वहाँ से again 15 meter sprint करना है उसके बाद jogging के movement में next exercise पे move करना है उसके बाद next exercise पे चलते हैं next exercise हमारी यहाँ पे huddles है huddles पे आपको continue jump करना है continue jump करना है जैसी आपका jumping वाला part finish होगा वहाँ से sprint करके फिर हम next exercise पे move on करेंगे next exercise पे हमें front में fast feed करना है जितना fast आप कर सकते हैं उतना fast try कीजिएगा और जैसी आपकी exercise finish होगी वहाँ से आपको फिर 15 meter sprint करना है उसके बाद आपको slowly slowly वापस आना है फिर next exercise पे चलते हैं next exercise हमारी letters लगी हुई है वहाँ पे आपको high knee का movement करना है इस block में आपको दोनों पैर से high knee का movement करना है जैसी आपका ये complete होगा फिर आपको 15 meter sprint करना है उसके बाद फिर jogging की movement में आपको वापस आना है वापस आने के बाद आपको zigzag का movement यहाँ पे करना है यहाँ पे zigzag exercise है जैसी ये exercise खतम होगी सेम आपको 15 meter sprint मार के ये exercise को finish करना है almost सारी exercise हमने यहाँ पे complete कर ली हैं तो अब हम यहाँ पे 3-3 के pair में दिखाएंगे कैसे आप अपनी exercise को perform कर सकते हैं अगर 3-3 के pair में भी हैं तो एक-एक करके आप कर सकते हैं I hope यह वीडियो आपके लिए helpful रही होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है लाइक कीजिए इससे comment कीजिए शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और अगर अभी तक आपने हमारे Instagram account को follow नहीं किया है Is there even such a thing? Can we switch up all the rules?